मैं पूछ नहीं रही क्योंकि मैं जानती हूँ आपका जवाब क्या होगा। आप यही कहेंगे कि हाँ, अच्छा नहीं लगता नेगेटिव लोगों या नेगेटिव एनवायरनमेंट के बीच में रहना, क्योंकि अच्छा देखना या अच्छा सुनना ही मन को भाता है। इसी तरह से खाली पड़ी बगिया और सूख चुके फूलों के बीच में बैठने से मन कभी खिलता ही नहीं। खिले हुए रंगदार फूल मन और चेहरे को रौनक से भर देते हैं। Hello everyone, once again welcome back to my channel. तो सीज़न स्टार्ट हो चुका हुआ है, तो इस समय मिल रहे हैं नर्सरी में सुंदर सुंदर पौधे। मुझे लगता है पौधों की shopping एक ऐसी shopping है जो हर एक गार्डनर की फेवरेट shopping होती है और ये वो खुशी है जो मेरी तरह हर एक गार्डनर फील कर सकता है। आपकी फेवरेट shopping क्या है, अपने कमेंट्स द्वारा मुझे ज़रूर बताइएगा। तो इसी वीडियो में शेयर कर रही हूँ अपनी एक छोटी सी shopping जिसे मैंने अलग अलग समय में अलग अलग जगहों से की, कुछ ऑनलाइन कुछ नर्सरी से। सारी shopping मैं इसी एक वीडियो में शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। स्क्रीन पर जैसे कि आप देख सकते हैं आपके सामने रखा हुआ है कार्डबोर्ड का एक बॉक्स जिसकी मैं आज अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। कुछ टाइम पहले ही मैंने अमेज़न से कुछ पौधे कॉम्बो पैक में मैंने बाय करे हैं, तो वो कुछ टाइम पहले मुझे रिसीव हुए। आज मैं जितनी भी shopping शेयर कर रही हूँ ये मैंने अलग अलग समय में अलग अलग जगहों से जो है वो करी हुई है। ये मैंने चार पौधों का कॉम्बो पैक जो है वो मंगाया है और ये जो पौधे आप मैंने मंगवाए हुए हैं ये एग्लोनिमा के पौधे थे। पैकिंग इसकी काफ़ी अच्छी थी और ये आप देख सकते हैं छोटे छोटे pots में लगे हुए हैं। तो फर्स्टली मैं इनकी जो इनको जो है वो अच्छी तरह से ओपन कर लेती हूँ। इनकी अगर पैकिंग की मैं बात करूँ तो पैकिंग इनकी बहुत ही अच्छी थी, बढ़िया थी। किसी तरह से कोई डैमेज वगैरह जो था वो बिल्कुल भी नहीं था। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैंने चार अलग वैरायटी के एग्लोनिमा के पौधे जो हैं वो आप देख सकते हैं मंगाए हुए हैं। बिल्कुल छोटे छोटे pots में जो है वो लगे हुए हैं, अलग अलग वैरायटी के हैं। और हमारे यहाँ यही पौधे नर्सरी में काफ़ी कॉस्टली ढाई सौ तीन सौ रुपये का एक एक पौधा जो है वो आ, मिलता है। तो बाकी ऐसे देखा जाए तो पौधे की जो हेल्थ है वो काफ़ी अच्छी है, लेकिन मुझे बस हाइट के हिसाब से पौधे कुछ ज़्यादा ही छोटे लगे। अदरवाइज़ देखा जाए तो पैकिंग के हिसाब से और पौधों की जो हेल्थ थी वो काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी स्वस्थ ये पौधे से कहीं से भी कोई पौधा जो था वो बिल्कुल भी डैमेज नहीं हुआ। तो इनके जो प्राइसेस हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो मैं दूसरा पैक भी जो है आप, आपके सामने ओपन कर देती हूँ। ये देखिए, ये भी दो अलग अलग तरह की वेराइटी है। काफ़ी खूबसूरत ये प्लांट है। बेसिकली इनमें से कुछ प्लांट मेरे पास हैं और कुछ मुझे किसी को देने थे, तो इसलिए मैंने ये छोटे छोटे plants लिए। लेकिन ये कुछ मुझे लगा कि कुछ ज़्यादा ही छोटे आ गए थे और इनका जो एक्चुअल जो प्राइस था वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का ये कॉम्बो पैक था, जिसमें चार पौधे जो थे वो एक साथ मिले। हेल्थ के हिसाब से बात करूँ सब कुछ अच्छा था, पैकिंग भी इनकी सब कुछ अच्छी थी, बस मुझे थोड़े से कुछ ज़्यादा ही छोटे छोटे ये पौधे लगे। तो मैं फिर भी इसका जो लिंक है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी कि अगर आपको अगर ये ठीक लगे तो आप अपने इस लिंक के द्वारा जो है वो इन पौधों को बाय कर सकते हैं।
जैसे कि ये आप देख सकते हैं, ये अभी पौधे बिल्कुल छोटे छोटे से हैं और बहुत जल्दी मैं इनको रिपोर्ट भी कर दूंगी। वैसे इन पौधों का साइज़ जो है वो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, लिहाजा इनके लिए जो पॉट जो है वो ठीक रहेंगे, वो भी छोटे साइज़ के रहेंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको एक बात बोलना चाहूँगी कि जब भी आप कोई पौधा नर्सरी से लेकर आते हैं या कहीं से भी अब अगर आप बाय करते हैं तो अकॉर्डिंग टू plants के साइज़ के हिसाब से ही आप उनको पॉट्स जो है वो अवेलेबल करवाया करें, क्योंकि छोटा पौधा हो और उसे आप बड़े वाले पॉट में शिफ्ट कर दें तो ऐसे में क्या होता है कि सम टाइम ओवर वाटरिंग का खतरा ज़्यादा रह जाता है। और एक्लोनीमा एक ऐसे पौधे होते हैं जिनमें अगर थोड़ी सी भी ओवर वाटरिंग हो तो ये पौधे बहुत जल्दी जो है ना वो रॉट कर जाते हैं। और आगे आगे डोमेंसी पीरियड आ रहा है तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए कि इनको, इनकी मिट्टी को थोड़ा सा ड्राई बेसिस पर रखें तो इन पौधों की ओवरऑल जो ग्रोथ है बहुत अच्छे से चलती रहेगी। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये भी मेरी एक और छोटी सी शॉपिंग है जिसे मैंने अलग समय पर करी है। बेसिकली हमारी लेन में पौधे बेचने वाले आते हैं सम टाइम, तो उनसे भी कभी कभी मैं पौधे हो या पॉट्स हो वो मैं ले लेती हूँ। तो इस बार उनके पास बड़े सुंदर सुंदर ये बुद्ध की प्रतिमाएं थी और और भी बहुत सारे फूलों वाले पौधे थे। इसके अलावा कुछ सेरेमिक पॉट थे जो कुछ तो बहुत ज़्यादा सेल हो चुके थे और जो बचा कुचा रह गया हुआ था वो मुझे दे के चले गए। तो ये बहुत ही खूबसूरत थी और मेरी ये विश लिस्ट में थी। मैं काफ़ी टाइम से चाहती थी कि मुझे एक बुद्ध प्रतिमा जो है वो मुझे लेनी है। और बेसिकली हमारे यहाँ दिवाली वगैरह में एग्जीबिशन तो लगती है तो लेकिन वो साल में एक बार लगती है और ये मुझे घर बैठ के बुद्ध प्रतिमा मिल गई और गार्डन में रखते हुए बहुत ज़्यादा ये खूबसूरत भी लगती है, पॉजिटिविटी का एहसास भी जो है वो करवाती है। तो इसका जो बुद्ध प्रतिमा का जो प्राइस है फ्रेंड्स वो है टू हंड्रेड रुपीज़। तो बहुत ही खूबसूरत है। इसके साथ ही एक छोटा सा सेरेमिक पॉट जो आप देख रहे हैं तो उसके पास एक ही बचा हुआ था, मैंने फटाफट से एक उठा लिया। और ये भी कम से कम मुझे लगता है आठ इंच का ये सेरेमिक पॉट है, काफ़ी खूबसूरत है। इंडोर plants इसमें बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी लगते हैं। और ये जो सेरेमिक पॉट है फ्रेंड्स ये हंड्रेड रुपीज़ का मुझे उन्होंने दिया है। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं आपके सामने रखे हुए हैं कुछ गेंदे के पौधे और ये वाले गेंदे के जो पौधे हैं ये भी मैंने नर्सरी वाले भैया से बाय करे हुए हैं। दस पौधे मैंने उनसे बाय करे हैं। पॉली बैग में लगे ये पौधे काफ़ी हेल्दी भी लग रहे थे और ये ईच पौधा उन्होंने मुझे आठ रुपये का जो है वो दिया। और इससे सस्ता कुछ हो भी नहीं सकता कि घर बैठे आपको इतने सस्ते पौधे मिल जाएं। और यही गेंदे के जो पौधे हैं इस समय कम से कम पच्चीस से तीस रुपये तक जो है वो नर्सरी में मिल रहे हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, मैं एक और अनबॉक्सिंग जो है वो मैं कर रही हूँ। बेसिकली ये कुछ मैंने पॉट्स जो थे वो मैंने अपने गार्डन के लिए मंगवाए हुए थे अमेज़ोन से, ये आप देख सकते हैं। और ये देखिए काफ़ी खूबसूरत ये पॉट्स हैं और ये अच्छे पॉट्स मैंने मंगाए थे, वाइट कलर के पॉट्स हैं। ये इनकी गहराई इतनी ज़्यादा नहीं है, सिक्स इंच इनकी गहराई है। और वाइट कलर के पॉट्स मुझे चाहिए थे क्योंकि अपने गार्डन के लिए, और ये मेरी विश लिस्ट में थे कि वाइट कलर के पॉट्स में रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। ये देख सकते हैं ये छः पॉट्स हैं, ये छः पॉट्स के जो प्राइस है फ्रेंड्स वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है। काफ़ी खूबसूरत ये पॉट्स हैं और यहाँ पर छोटे छोटे plants आप लगा सकते हैं। इसके अलावा ये देखिए, ये भी मेरी एक और छोटी सी shopping, जैसे कि ये देखिए कुछ ऑर्नामेंटल plants और कुछ दो पॉट्स भी आपके सामने रखे हुए हैं। तो ये भी मैंने अलग समय में ही जाकर मैंने करी हुई है। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें कुछ फूलों वाले पौधे भी थे, कुछ ऑर्नामेंटल plants थे। तो यहाँ पर यह पहला जो पौधा आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये देखिए काफ़ी खूबसूरत ये प्लांट है और इस पौधे का नाम है लैला मजनू। काफ़ी खूबसूरत इसकी लीव्स है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं वेरीगेटेड टाइप की इसकी लीव्स है, नीचे से पर्पल कलर की है और पॉली बैग में लगा हुआ ये पौधा काफ़ी खूबसूरत और हेल्दी भी दिख रहा है। ये पौधा उन्होंने मुझे एट्टी रुपीज़ का दिया। काफ़ी खूबसूरत ये प्लांट है, मेरे पास बिल्कुल भी नहीं था। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं आपके सामने रखे हुए हैं स्पाइडर प्लांट। और इस, आप सोच रहे होंगे कि स्पाइडर प्लांट भी आपने ले लिए, जबकि स्पाइडर प्लांट मेरे बहुत ही फेवरेट है और इस गर्मियों में मेरे कुछ स्पाइडर प्लांट खराब भी हो चुके हुए थे। और नर्सरी में जब मुझे स्पाइडर प्लांट दिख जाते हैं तो मैं तो इसे ज़रूर ही ले लेती हूँ। एक तो ये स्पाइडर प्लांट बहुत ही सस्ते दामों में मिल जाते हैं और गार्डन में ढेरों स्पाइडर प्लांट लगे हुए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। आप छोटे कंटेनर से लेकर हैंगिंग बास्केट में भी आप इसे लगा सकते हैं। और ये देख सकते हैं ये इसकी वेरीगेटेड और ग्रीन दोनों ही वेराइटीज़ मुझे मिल के काफ़ी हेल्दी ये प्लांट लग रहे थे मुझे और ईच प्लांट उन्होंने मुझे थर्टी थर्टी रुपीज़ का दिया है। काफ़ी खूबसूरत ये प्लांट है। फ्रेंड्स नेक्स्ट आपके सामने रखे हुए हैं चार पौधे पिटूनिया फ्लावरिंग प्लांट के। पॉली बैग में लगे हुए चार पौधे पिटूनिया के मैंने नर्सरी से बीस बीस रुपए में लिए। काफ़ी खूबसूरत हेल्दी ये फ्लावरिंग प्लांट है और मैंने बीज भी इसके काफ़ी सारे लगाए हुए हैं। लिहाजा मैं थोड़े से फ्लावरिंग प्लांट कम ही लेती हूँ क्योंकि मैं बीजों से ही ज़्यादा पौधे जो है वो आ, मैं ग्रो करती हूँ। इसके अलावा फ्रेंड्स ये देखिए ये एक कोलियस की वेराइटी है। ये वाला पौधा जो है वो नर्सरी वाले भैया ने मुझे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया था और ये वाला वेराइटी जो थी फ्रेंड्स ये मेरी बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी, लिहाजा ये वाली मैंने ले ली क्योंकि कटिंग से मैं इनकी और भी नए नए पौधे जो है वो फ्री में बना लूँगी। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं आपके सामने रखे हुए हैं दो रेड कलर के प्लास्टिक के बड़े बड़े वाले पॉट्स। ये काफ़ी खूबसूरत पॉट्स हैं, इनकी गहराई भी काफ़ी एज़ कंपेयर टू जो वाइट वाले पॉट्स लिए थे उनकी गहराई आई थिंक सिक्स इंच की थी और इसकी जो है वो कम से कम आठ इंच इनकी गहराई थी। काफ़ी बड़े वाले पॉट हैं तो इसमें भी विंटर फ्लावरिंग plants काफ़ी खूबसूरत लगेंगे और एक साथ रखे हुए ये पॉट्स भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं मैंने जितने भी पौधों की shopping करी हुई थी उन्हें मैंने अलग अलग पॉट्स में मिट्टी डालकर अपने पौधों को जो है रिपोर्ट कर दिया ताकि पौधे जो है अपनी जगह पॉट्स में सेटल हो जाए, ताकि उनकी जो ग्रोथ है वो अच्छे से चल सके। आज के इस वीडियो में मैंने आपसे गार्डन से रिलेटेड अपने कुछ पॉट्स, कुछ plants की shopping जो है वो मैंने शेयर करी है। I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.